नमस्कार, इस वीडियो Quiz Test में बिल्कुल एग्जाम क्वेश्चन पेपर जैसा 25 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को आपसे पूछे जाएंगे, जो आगे आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, वायु में नाइट्रोजन का कितने प्रतिशत होता है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पाँच सेकंड का समय। ज्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 78.03% सबसे अधिक नाइट्रोजन पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, स्टेनलेस स्टील में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व नहीं होता है? सही आंसर होगा option number B tungsten. Question number तीन, मौलिक अधिकारों पर यथोचित प्रतिबंध कौन लगा सकता है? मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है? छह, जिस पे कौन प्रतिबंध लगा सकते हैं, यही प्रश्न है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी संसद चाहे तो इस पे प्रतिबंध लगा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, दक्षिण भारत में प्रसिद्ध जैन केंद्र कहाँ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी श्रवणबेलगोला में। क्वेश्चन नंबर फाइव, मृग मरीचिका बनाने वाली प्रघटना को क्या कहते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पूर्ण आंतरिक परावर्तन। क्वेश्चन नंबर सिक्स, विश्व हीमोफो विश्व हीमोफीलिया दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? विश्व हीमोफीलिया दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सत्रह अप्रैल को। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है?
राइट आंसर है option number B phycology. Question number eight, जापान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? राइट आंसर है option number B judo. Question number nine, मलेशिया की संसद का नाम क्या है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए दीवान निगारा। मलेशिया की संसद का क्या नाम है? दीवान निगारा। क्वेश्चन नंबर टेन, अशोक द्वितीय के नाम से किसे जाना जाता है? इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, अण्डमान और निकोबार द्वीप समूह की उच्चतम चोटी कौन सी है? राइट आंसर है option number A Sandal Peak. Question number next, आयरलैंड की राजधानी कहाँ है? आयरलैंड की राजधानी कहाँ है? सही आंसर है option number A Dublin. Question number next, विश्व कप क्रिकेट की शुरुआत किस वर्ष हुई? वर्ल्ड कप क्रिकेट की शुरुआत किस वर्ष हुई? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1975 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहां से गुजरती है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए प्रशांत महासागर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, ऋग्वेद में सुक्तों की संख्या कितनी है?
सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी एक हजार अट्ठाईस, वन जीरो टू एट ऋग्वेद में सुक्तों की संख्या है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने हाल ही में किसानों के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है? सही आंसर होंगे ऑप्शन नंबर बी Kisan Rath. Question number next, Daily Mail समाचार का प्रकाशन कहाँ होता है? सही आंसर है option number A London. Question number next, Central Bank of India की शुरुआत किस वर्ष हुई? सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की शुरुआत यानी कि स्थापना किस वर्ष हुई? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1911 में, 21 दिसंबर 1911 ईस्वी में सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। आगे प्रश्न है, बिस्मथ ओराइट किस धातु का अयस्क है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए सोना। Okay, question number next, Narmada और ताप्ती नदी किस दिशा में बहती है? डायरेक्शन आपसे पूछा जा रहा है। नर्मदा और ताप्ती नदी किस दिशा में बहती है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी पश्चिम की दिशा में, पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। आगे सवाल है, आरबीसी का कब्रगाह किसे कहा जाता है? आरबीसी का कब्रगाह किसे कहा जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए पलीहा को। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है? किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पीयूष ग्रंथि। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, मुद्रा का अध्ययन क्या कहलाता है? मुद्रा का अध्ययन क्या कहलाता है?
सही आंसर है option number A pedology. Question number next, प्रसिद्ध खजुराहो की मंदिर किस राज्य में स्थित है? प्रसिद्ध खजुराहो की मंदिर किस राज्य में स्थित है? सही आंसर होगा option number C Madhya Pradesh. आपके लिए ये सवाल कल पूछे गए थे क्यू फॉर यू में। बादाम उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य कौन सा है? तो आपने कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करा था, आप सभी को कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए गुजरात। और आपके लिए एक नया सवाल है, सर्वप्रथम अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय महिला कौन थी? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना होगा, वहां पे लिखना होगा क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। वीडियो पसंद आया तो आप अपने मित्रजनों में शेयर जरूर करिए और आप चाहे तो यहाँ आई बटन पे क्लिक करके और भी वीडियोज को देख सकते हैं। कोरोना वायरस से बचकर रहिए, कोरोना वायरस से बचकर रहिए। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।